राजस्थान में राइट टू हेल्थ बिल का विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा, जिसके चलते राजस्थान में हेल्थ इमरजेंसी जैसे हालात पैदा हो गए हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में अभी भी हड़ताल जारी है, जिसके चलते मरीजों को खासी परेशानी हो रही है। यदि राजधानी जयपुर की बात करें तो जयपुर के प्राइवेट हॉस्पिटल्स में हड़ताल के चलते सारा लोड सरकारी हॉस्पिटल्स पर आ गया है। इसे लेकर जब हमारे रिपोर्टर जयकिशन ने जयपुर के एसएमएस हॉस्पिटल में जाकर हालातों का जायजा लिया तो हालात वाकई चिंता में डालने वाले थे। इसे लेकर एसएमएस हॉस्पिटल के अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा का कहना है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में हड़ताल से न केवल वर्कलोड बढ़ा है, बल्कि गंभीर बीमारी के मरीजों की संख्या में भी बढ़ोतरी हो गई है।
राइट टू हेल्थ बिल को लेकर निजी डॉक्टर्स और सरकार के बीच में संघर्ष जारी है। नतीजा ये है कि आम आदमी को काफ़ी परेशानी उठानी पड़ रही है। इस मामले में ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर अचल शर्मा है, जो कि अधीक्षक है एसएमएस हॉस्पिटल के, जो कि राजस्थान का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल है। सडनली इन पे जो लोड है वो काफ़ी बढ़ गया है। सर, जो प्राइवेट डॉक्टर्स की स्ट्राइक है, रेसिडेंट्स ने भी उसमें जुड़ गए, उससे आपकी ये जो समस्या है वो बढ़ गई है एसएमएस अस्पताल के लिए। सर।
हाँ, ये आपका कहना बिल्कुल सही है कि चूंकि सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज से जुड़ा अस्पताल है तो लोगों का भरोसा भी है इस हॉस्पिटल पे। तो यहाँ पे वैसे भी हमारे पास पेशेंट्स ना सिर्फ राजस्थान से बाहर की दूसरे स्टेट से भी आते थे। तो अब जब प्राइवेट हॉस्पिटल्स बंद हैं तो यहाँ पे वर्कलोड बन के बढ़ गया है। वर्कलोड इन द सेंस मैं ये भी कहूँगा कि जहाँ आम जो बीमारी के पेशेंट थोड़े कम हुए हैं, लेकिन जो गंभीर बीमारी के मरीज हैं वो कहाँ जाएंगे, तो वो उन्होंने रुख किया है एसएमएस की तरफ।
सर, जनरली जो रेसिडेंट डॉक्टर्स होते थे वो छोटी मोटी बीमारियों के लिए अवेलेबल रहते थे, अब सीनियर डॉक्टर्स को देखना पड़ रहा है। तो सीनियर डॉक्टर्स के पास जो पहले एवरेज एक डॉक्टर कितने पेशेंट्स को देखता था और अब कितना देख रहे हैं, खास करके सीनियर डॉक्टर्स को सारे काम करने पड़ रहे हैं जो कि रेसिडेंट क्या करते थे।
रेजिडेंट्स का सबसे बड़ा तो हमारे को उसमें जो योगदान रहता था, जो इंडोर पेशेंट्स हैं उनकी जो संभाल करने की जिम्मेदारी उन पे होती थी, और ये जितने भी ऑपरेशंस वगैरह होते हैं उसमें असिस्टेंट असिस्ट करते थे, और वो उनका लर्निंग पीरियड भी होता है चूँकि ये तो उनके लिए ज़रूर भी है। और इसमें जो हेल्प मिलती है सर्जन को या सर्जरी करने वाले डॉक्टर्स को, ये सब चीज़ें होती हैं, चाहे वो इन्वेस्टिगेशन में भी वो हेल्पफुल काफ़ी रहते हैं। तो इस लिहाज से बिल्कुल मैं ये नहीं कहूँगा कि उनके जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, हमारे को फ़र्क पड़ा, लेकिन फिर भी इसमें जो भी सीनियर डॉक्टर्स थे उन्होंने बखूबी अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए अभी व्यवस्थाएं संभाली हुई हैं। ऑपरेशन आप अगर अभी भी बात करें तो हमारे अभी चल तो रहे, कम ज़रूर हुए हैं, लेकिन ऑपरेशन चालू है और कोई भी इमरजेंसी ऑपरेशन को टाला नहीं जा रहा। आउटडोर में आज अगर आप जाके देखें तो मैं अभी थोड़ी देर पहले भी देख के आया हूँ, आउटडोर में जितने पेशेंट्स आ रहे हैं, जितने रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, उनको हमने देखा है। कल ज़्यादा थे तो कुछ हमने एक्स्ट्रा टाइम देकर भी उन डॉक्टर्स ने देखा है। और यही मंशा रहती है कि जो पेशेंट या एसएमएस में एक बार आ गया है तो उसका इलाज उसको मिले।
सर, पहले अमूमन कितने सर ऑपरेशंस होते थे एसएमएस के अंदर, अब कितने हो पा रहे हैं? क्योंकि जैसा कि आपने कहा कि रेसिडेंट डॉक्टर्स जो है वो आ, उनके जो सहयोग था वो नहीं मिल पा रहा, तो पूरा लोड सीनियर डॉक्टर्स के ऊपर है।
हाँ, आप, मैं बिल्कुल कहूँगा कि इसमें operation, routine operation, emergency operation तो एक भी ऐसा नहीं है कि जो नहीं हो पा रहा है। सारे इमरजेंसी ऑपरेशन या ज़रूरत है पेशेंट को या तकलीफ में जो ज़्यादा है उनका ऑपरेशन बिल्कुल किया जा रहा है। जो रूटीन ऑपरेशन है, जैसा कि जो, जो पहले हमारे पास औसत जो होते थे पाँच सौ सात सौ, अब वो दो सौ सवा दो सौ के बीच में हो रहे हैं पर डे के हिसाब से, अलग अलग विभागों की बात करें तो अपन। लेकिन वो इसलिए भी हमें ये डिवाइड करना पड़ता है और ये तय करना पड़ता है कि जब आपके पास इतने सारे पेशेंट होता है तो पहले ज़रूरत किस पेशेंट को संभालने के लिए उसकी जिम्मेदारी भी चिकित्सक के ऊपर होती है। जिस पेशेंट को ज़्यादा तकलीफ है, जिस पेशेंट की जान पे खतरा है, हम उसको पहले ऑपरेशन करेंगे, ये आप समझ सकते हैं इस बात को लेकर के। तो इसलिए जो पेशेंट का ऐसा होता है कि जिनको ऐसी डिजीज़ है या ऐसा ऑपरेशन है जिसको हम कुछ दिन रोक सकते हैं, तो उसको रोक करके जो मरीज जिनकी जान का खतरा है पहले उसका ऑपरेशन किया जाए, ये बिल्कुल रहता है। यही व्यवस्था है और ये मैनेजमेंट है।
सर, एक और बात तो कि आप डॉक्टर भी है, मैं पेशे उस पर जिस तरह का विरोध हो रहा है राइट टू हेल्थ बिल को लेकर कई तरह की टकराव की स्थिति है, प्राइवेट डॉक्टर और रेसिडेंट डॉक्टर्स ने भी उन्हें ज्वाइन कर दिया है। क्या समाधान देखते हैं आप, काफ़ी सीनियर डॉक्टर है, कैसे ये बात बनेगी दोनों के बीच में कि आखिर में जो है इसमें डॉक्टर्स के कुछ वाजिब पॉइंट है, कुछ सरकार के वाजिब पॉइंट है, लेकिन जो आम व्यक्ति जो है वो काफ़ी सफ़र कर रहा है और ख़ास करके आपका हॉस्पिटल सबसे बड़ा है नॉर्थ इंडिया में, एम्स के बाद में सबसे रेप्यूटेड हॉस्पिटल है, तो किस तरह से ये समाधान निकलेगा बताओ डॉक्टर, आप क्या देखते हैं, कैसे आम आदमी को राहत मिलेगी?
मैं इसमें तो एक ही उम्मीद करूंगा कि इसका जल्द समाधान निकले, जिससे कि यहाँ पे आने वाले हर एक पेशेंट्स को उसका फ़ायदा मिल सके। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाना चाहता, क्योंकि मेरी ड्यूटी तो यही है कि मुझे इस हॉस्पिटल में जितनी व्यवस्थाओं को संभालना है, मुझे हर गंभीर मरीज का इलाज करके देना है, तो मेरा तो इसमें उद्देश्य यहीं तक का है। बाकी उम्मीद करता हूँ कि जल्दी से इसका कोई समाधान निकलेगा दोनों पक्षों की तरफ से और आगे राहत मिलेगी मरीजों को।
ये थे हमारे साथ में एसएमएस हॉस्पिटल के अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा। इनका कहना है कि ये इलाज लगातार जारी रखेंगे ये और इनकी टीम, लेकिन ये भी चाहते हैं कि जल्दी सरकार और प्राइवेट डॉक्टर्स के बीच में पटाक्षेप हो। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा के साथ जयपुर से जयकिशन शर्मा, आज तक।
रामलाल मीणा।
क्या नाम है आपका?
रामलाल मीणा।
कहाँ से आए आप?
बस्सी से।
आ, कितना बस्ती में डॉक्टर इलाज वगैरह नहीं कर रहे प्राइवेट वाले?
बंद है वो हॉस्पिटल।
हॉस्पिटल बंद है। यहाँ आपका कौन मरीज है, कौन भर्ती?
मैं ही हूँ खुद ही।
आपको खुद को घूमना पड़ रहा है मतलब?
हाँ।
क्या तकलीफ है?
मेरे ये, ये वाल डलेंगे।
वर्ल्ड लेंगे, ऑपरेशन होना है आपका?
हाँ जी। हाँ जी।
कब होना था?
आज ही भर्ती हो रहे हैं।
आज ही भर्ती हो गए। आपका क्या नाम है?
सर मेरा नाम राहुल है।
आप कहाँ से आए हैं?
मैं सर जोधपुर से आया हूँ।
जोधपुर में डॉक्टर्स नहीं देख रहे इलाज?
जोधपुर में सर डॉक्टर्स देख रहे थे, पर मैं यहाँ आया तभी यहाँ पे हड़ताल चालू हो गई सर। और सर तीन चार दिन से सर रूम में ही, मेरे होटल के अंदर रूम में इलाज कर रहे थे। चाचा जी थोड़ा काम जानते हैं तो ठीक है सर। अभी यहाँ आए तो सर पेशेंट ने वार्ड में लिया। सर सभी दादागिरी करते हैं सर इधर, चाहे वो कोई भी हो। कोई भी।
क्या बीमारी है आपके, कौन रिश्तेदार यहाँ भर्ती है और कितना क्या क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है उन्हें?
पापा जी है सर मेरे। सर उन्हें सर पेट में कोई मतलब समझ नहीं आ रहा अभी डॉक्टर को भी कुछ कि सर पेट में वो क्या है क्या नहीं है। किडनियाँ तो ख़राब नहीं है, ड्रिंकिंग करते हैं सर, सर अल्कोहलिक थे।
तो जोधपुर में डॉक्टर्स ने नहीं देखा?
जोधपुर में सर डॉक्टर्स ने देखा था तो पहले एमडीएम में इलाज कराया था, तो एमडीएम में कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा था सर। दस पंद्रह दिन के अंदर पूरा शरीर सर डाउन ही हो गया था। तो फिर क्या है कि प्राइवेट में हमने सोचा प्राइवेट में करा लें, तो सर प्राइवेट में भी वहाँ स्ट्राइक चल रही थी जोधपुर में, तो हमने सोचा कि भाई अहमदाबाद चले जाएं, अहमदाबाद में तो अभी स्ट्राइक नहीं है। तो अहमदाबाद में ऐसे किसी ने सजेशन दिया कि भाई जयपुर चले जाओ, तो मैंने ठीक नहीं सर जोधपुर से अहमदाबाद जाना था, जयपुर आ गए सर।
अहमदाबाद से जयपुर आया? अच्छा, जयपुर
ठीक है, तो हमने सोचा कि भाई ठीक है।
यहाँ स्टाफ कम है, इसलिए दिक्कतें आ रही है।
स्टाफ सर कम है ज़्यादा है वो कुछ नहीं सर, कोई तमीज़ से बात नहीं करता है, दादागिरी करते रहते सारे, चाहे वो कंपाउंडर हो चाहे वो कोई भी हो, कोई भी ढंग से बात नहीं करता है सर, दादागिरी से कोई भी ऊपर चढ़ जाए।
ठीक, जांच वाच में कितना समय लग गया?
जांच वाँच में जांच तो सर ठीक है, समय नहीं लगता है इतना, जांच तो ठीक है। काफ़ी डॉक्टर भी अच्छे हैं, काफ़ी डॉक्टर सर दादागिरी भी करते हैं, वैसे बोलते उठा के बाहर फेंक दूंगा वैसे वैसे डॉक्टर सर।
आपका? शुरू करें। क्या नाम है आपका?
अजीत सिंह।
कहाँ से आए आप?
बस्सी से।
तो आसपास किसी हॉस्पिटल में आप कौन बीमार है पहले आप ये बताइए।
पिताजी है मेरे।
उनको अटैक आया?
हाँ।
आसपास कोई
कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल नहीं लिया।
सब बनते प्राइवेट
सब तीन दिन से ट्राई कर रहे सर।
तीन दिन से ट्राई कर रहे हैं। तो कितना टाइम लग गया उनको? कितने पहले अटैक आया था और कितना टाइम लग गया?
तीन साल हो गए सर इनके पहले से वो चल रही बाईपास सर्जरी हुई थी, उसके बाद में अटैक आया था, फिर बाद में छल्ले डले हुए इनके।
अच्छा, आसपास आप 45 किलोमीटर दूर से आए, कोई डॉक्टर नहीं मिला आपको?
नहीं सर।
इसके अलावा जब हमारे रिपोर्टर ने निजी हॉस्पिटल्स की यूनियन के महासचिव से बात की तो उन्होंने कहा कि राइट टू हेल्थ बिल में कई खामियाँ हैं, जिसके चलते इसे धरातल पर लागू नहीं किया जा सकता। इसके अलावा उन्होंने क्या कुछ कहा, आप खुद सुनिए।
राजस्थान में राइट टू हेल्थ बिल के खिलाफ लगातार प्राइवेट डॉक्टर्स का विरोध जारी है। इस मामले में ज्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर राघवेंद्र चौधरी है, जो कि एक इनके निजी यूनियन के महासचिव है। डॉक्टर साहब, राइट टू हेल्थ बिल को देश विदेश में एक बड़ा फुटप्रिंट बताया जा रहा है हेल्थ राइट की ओर, आप किस बात का विरोध कर रहे हैं?
देखिए, मैं ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि जिस तरीके से ने सरकार ने ये आरटीएच जो बिल है वो विधानसभा में पारित करवाया है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि इस बिल में इतनी विसंगतियां हैं, इतनी कमियां हैं कि इसको धरातल पर किसी भी प्रकार से लागू नहीं करवा पाएगी सरकार। उसके सबसे पहले कारण ये है कि एक तो बिल ही पूरा अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक बिल है ये, जो कि डॉक्टरों के जो मौलिक अधिकार हैं उनका तो हनन है ही है, साथ में उसमें इस तरह के क्लॉज हैं जिसमें कि जो मरीज का और डॉक्टर का जो रिश्ता है वो निजी प्रैक्टिस में या सरकारी प्रैक्टिस में डेली तार तार होगा। उसका असर किस पर आएगा? डॉक्टरों को तो उस बिल की कमियों को वजह से झेलना ही पड़ेगा, लेकिन आम जनता इससे ज़्यादा त्रस्त होगी। जिससे हम बात करें कि जैसे इमरजेंसी में देखेगा का एक क्लॉज है कि इमरजेंसी में डॉक्टर्स को वो फ्री देखना है। अब सवाल ये है कि एक निजी चिकित्सक जो अपना हॉस्पिटल रन करता है, सरकारी योजनाओं में तो सबको पता है कि गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स में सब कुछ फ्री है। सवाल ये है कि एक व्यक्ति जो अपना प्राइवेट सेटअप या हॉस्पिटल चला रहा है या क्लिनिक चला रहा है, वो कैसे एक मरीज को फ्री देख सकता है? ये तो सरकार ही बताइए।
लेकिन सर, इसके लिए सरकार कह रही है ना कि इसके लिए हम एक कॉर्पस बनाएंगे, फंड्स है और एक पूरा मैकेनिज्म क्रिएट किया जाएगा जिसके थ्रू आपका जो फंड है, जो भी इलाज होगा, आप एक प्रॉपर प्रोसेस होगा, आप फाइल भिजवाइए पेशेंट्स की और कुछ बताया जो जा रहा है कि ड्राफ्ट जो नए रूल्स बनने वाले हैं उसमें सात दिन में आपका पैसा आपको मिल जाएगा।
देखिए, मैं आपको बता दूं कि अभी इस बिल में ऐसा कुछ भी कमेंट्स सरकार ने नहीं रखा है।
नहीं, मंत्री जी ने कहा है कि रूल्स नोटिफाई करेंगे सर जल्दी इसको लेकर।
सरकार, मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से सरकार ने इस बिल को केवल रखा है वो अपने चुनावों की स्थिति को देख के रखा है। जिस तरीके से बहुत सी सरकारों में फ्री की योजनाओं को सरकार जबरदस्ती लागू करने की कोशिश करती है कि जो कि धरातल पर संभव ही नहीं है। अगर ये धरातल पर किसी भी प्रकार से संभव होती तो निश्चित तौर पर डॉक्टरों का इतना बड़ा आंदोलन पूरे प्रदेश में होता ही नहीं, क्योंकि प्रत्येक डॉक्टर चाहता है कि अंत में मरीज का हित हो, तो मरीज का हित तो कोई भी डॉक्टर नहीं चाहता। लेकिन सरकार की अगर ऐसी कोई योजनाएं या ऐसे कोई बिल हैं जो मरीज के स्वास्थ्य से सीधे सीधे खिलवाड़ करते हैं तो निश्चित तौर पर डॉक्टर समुदाय उसका विरोध करेगा, क्योंकि सरकार को वो स्थिति क्लियर नहीं है कि आए दिन प्रैक्टिस में किस तरीके से डॉक्टर्स और मरीज के बीच का जो रिश्ता है वो तार तार होगा। तो निश्चित तौर पर मैं आमजन से भी ये कहना चाहूंगा कि ये बिल केवल एक पॉलिटिकल एजेंडा है सरकार का। सरकार इस पॉलिटिकल एजेंडे को चुनावी वर्ष में जिस तरीके से बहुत सारी घोषणाएं होती है उस तरीके से लागू करना चाहती है, लेकिन सरकार सबसे पहले इसमें डॉक्टर्स को अपने फेवर में ले और उसके बाद ही कार्रवाई करे।
सर, मैं आपको बीच में काटना चाहूंगा कि चीफ सेक्रेटरी से जब मुलाकात हुई थी, आ, कुछ नौ बिंदु ऐसे थे जिन पर डॉक्टर्स को ऑब्जेक्शन था। आ, सबसे पहले अथॉरिटी को लेकर था, कहा कि डॉक्टर्स को शामिल नहीं करा, वो मान गए आपकी बात को। लगभग सरकार जब सारी बात आपकी मानने के लिए तैयार है, लेकिन डॉक्टर्स तो इसी बात पड़ेगा कि राइट टू हेल्थ बिल हमें चाहिए ही नहीं। मतलब
मैं आपको बताना चाहता हूं कि सरकार ने चीफ सेक्रेटरी लेवल पर जो कमेटी बना करके हमारे डॉक्टर्स के प्रतिनिधिमंडल को बातचीत के लिए बुलाया था, आपको आश्चर्य होगा कि वो जो हमने रिकमेंडेशंस दी थी सरकार ने उनको सुना ही नहीं, सरकार ने उनको बिल में शामिल ही नहीं किया। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, सरकार ने एग्जैक्टली उसी बिल को पास किया है जो उन्होंने आज से दो महीने तीन महीने पहले फॉर्मुलेट किया था। उसमें सिंगल एजेंडा पॉइंट भी उन्होंने ना तो करेक्शन की कैटेगरी में ना उसको रेक्टिफिकेशन की कैटेगरी में डाला है। तो ये तो केवल एक आम जन को या पत्रकारों को या डॉक्टर्स को भ्रमित करने की बात है कि हमने उन अमेंडमेंट्स को कर लिया है, जबकि आप बिल पर
प्रसादी जी ने विधानसभा के अंदर ये बात कही है कि जो डॉक्टर्स की बातचीत है, आपका पॉइंट था अथॉरिटीज को लेकर, आपकी बात सही है कि बिल जैसा था वैसा के वैसे ही पेश किया, लेकिन उन्होंने कहा रूल्स के अंदर हम आपकी कॉर्पस की बात है, फंड की बात है, आपने कहा ऑथर डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज जो ट्रिब्यूनल है उसके अंदर प्राइवेट डॉक्टर्स का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा, उसकी बात है। अन्य बातों का आपकी एक बात जो वाजिब लगती है वो ये है कि जैसे ही कोई सरकारी योजना से कनेक्ट करते हैं तो वही रिश्वत और भ्रष्टाचार का खेल शुरू हो जाता है। आपकी बात जायज़ है कि हर जैसे परसों का एक इंजीनियर पकड़े गए, छह लाख रुपए की रिश्वत मांगी बिल्स क्लियर करने के लिए, वो एक मैकेनिज्म विवादित हो सकता है, लेकिन एकदम सिरे से खारिज कर देना, रूल्स का वेट ना करना।
सबसे पहली बात बात टोकते हुए
देखिए, मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि सरकार ने जिस तरीके प्रावधान रखे गए हैं वो प्रावधान ग्राउंड लेवल पर, रूट लेवल पर कभी भी जस्टिफाई नहीं होते हैं। सबसे बड़ा सवाल यही आकर के रुक जाता है, जब कोई चीज जस्टिफाइबल है ही नहीं तो गवर्नमेंट उसको कैसे लागू करवा पाएगी, सबसे बड़ा सवाल तो ये है। और दूसरा, इस बिल की आड़ में कहीं ना कहीं या तो राजनेता या हमारी अफसरशाही डॉक्टरों के ऊपर हावी होकर के अपनी कमीशनबाजी का खेल शुरू कर देगी। अब जब कमीशनबाजी का खेल शुरू होगा तो उसमें सबसे पीड़ित पक्ष कौन होगा? मरीज।
और वो मरीज के हित की बात है, क्योंकि डॉक्टरों को मरीजों से अपने संबंधों को बनाए रखना है, उनको सरकार आती जाती रहेंगी। हर पाँच साल में सरकारें बदलती हैं, लेकिन आमजन में जो विश्वास है चिकित्सक के प्रति, सालों से लोग राजस्थान में प्रदेश में डॉक्टरी कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर यह भी कहना मैं आपको चाहूंगा कि जनता तो प्रभावित होगी ही। अब जनता दूसरे रूप में इस तरीके से प्रभावित होगी कि इस बिल के विरोध में हमारे बहुत सारे डॉक्टर्स, बहुत सारे हॉस्पिटल सेटअप, इवन प्रदेश से अब पलायन करने की बात शुरू हो गई है। आप सोचिए, हम ब्रेन ड्रेन की बात करते थे कि लोग हिंदुस्तान को छोड़ के दूसरे देशों में जा रहे हैं। जब इतने इंटेलिजेंट डॉक्टर्स अपने लेवल पर अच्छी क्वालिटी वर्क नहीं करवा पाएंगे, नहीं खुद कर पाएंगे, तो कैसे जनता को अच्छा इलाज मिलेगा? आप तो खुद इस पर विचार कीजिए।
सर, डॉक्टर्स भगवान माने जाते हैं सर। एक सैनिक है जो बॉर्डर पर रक्षा करता है, डॉक्टर्स एक ऐसा पेशा है, भगवान कहते हैं लोग, भगवान नहीं तो भगवान से कम नहीं, यहाँ सेवा कर रहे, लेकिन कॉलर पकड़ लेते सर ड्राइवर का कल प्रोटेस्ट करते वक्त, हिंसा का प्रयोग करना पड़ता है, आप उसकी निंदा नहीं करेंगे सर?
देखिए, मैं उस, उस कल जो हुआ वो पूरा घटनाक्रम भी कुछ लोगों को पता नहीं है। मैं बता दूं कि उस रैली के दौरान जब लोग वहां पर रैली निकाल रहे थे, तब एक कार ड्राइवर ने जबरदस्ती गाड़ी को भीड़ में, डॉक्टरों की भीड़ में घुसाने की कोशिश की और उस व्यक्ति ने ही सबसे पहले एक डॉक्टर के ऊपर हाथ उठाने की कोशिश की। उसके विरोध में उस व्यक्ति ने, हो सकता है किसी डॉक्टर ने उसका कॉलर पकड़ा हो, लेकिन चला करके आंदोलन को हिंसक रूप देना किसी भी डॉक्टर का कोई प्रथम उद्देश्य नहीं है।
वीडियो में तो साफ दिख रहा है कि डॉक्टर को जो है वो एक जो ड्राइवर है उनको डॉक्टर बाहर निकाल के जा रहे हैं और हाथ उठा रहे। वीडियो में कहीं ये नहीं है कि टैक्सी वाले में डॉक्टर्स और हिंसा का क्या लेना देना सर?
देखिए, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हमारा आंदोलन एक टोटली सरकार के विरोध में, असहयोग आंदोलन में आम पब्लिक तो हमारे हमेशा साथ है और हम आम पब्लिक की लड़ाई लड़ रहे हैं इनडायरेक्टली। आम पब्लिक को अभी ये लॉलीपॉप जो सरकार उनको दे रही है वो अभी समझ में नहीं आ रही है, लेकिन जब धरातल पर ये इस तरह के बिल्स फंक्शनल होंगे तो धीरे धीरे पब्लिक को समझ में आना शुरू हो जाएगा कि किस तरीके से ये बिल एक क्वालिटी से टोटल कॉम्प्रोमाइज है। हम मरीज का इलाज एक इंसान के नाते ही करेंगे, उसको जानवर समझ के हम इलाज नहीं दे सकते, ये सभी को पता है। जब क्वालिटी इस लेवल पर कॉम्प्रोमाइज होने लगेगी तो मरीज को खुद आने, आने वाले सालों में लगेगा कि यार ये बिल क्या हमारे लिए तो हानिकारक हो गया। और दूसरा, कल के जो, कल की कोई वीडियो जो चल रहा है उसके संदर्भ में कहूंगा कि डॉक्टरों का ये पूरा एक अहिंसक आंदोलन है। किसी को भी ये कहा नहीं गया है कि आप किसी से झगड़ा करें। सवाल ये कि अगर ऐसी कोई छुटपुट घटना होती है तो उसके लिए मैं पूरी एसोसिएशन की तरफ से माफी मांगता हूं और मैं विश्वास दिलाता हूं कि ऐसी घटनाएं भविष्य में नहीं होंगी।
सर, सर्जरीज का जो लोड है सरकारी अस्पताल में बढ़ गया है, अगर आप देखेंगे एसएमएस में आपको ऐसे दृश्य मिलेंगे जो किसी का भी हृदय पिघला दे। सर, एक तरफ कल आपका मानवीय रूप देखने को मिला जब एक पुलिस वाले को जब अटैक आया तो आपने तुरंत उनको सीपीआर देके बचाया, लेकिन सीकर में एक अमानवीय रूप भी देखने को मिला जहां एक बच्चा था सीकर में, उसको इमरजेंसी ट्रीटमेंट न मिलने के कारण मृत्यु हो गई। तो आम जनता जो डॉक्टर्स पे इतना भरोसा करते हैं, कोविड में आपने अपनी जान पे रखे जो सेवा करी, क्या कोई और तरीका नहीं हो सकता था? क्या आमरण अनशन या हाई कोर्ट में आपके बेसिक फंडामेंटल राइट्स का भनन बता रहे हैं, क्या सुप्रीम कोर्ट में कोई लिटिगेशन? लेकिन इसमें सबसे ज्यादा सफर सरकार या डॉक्टर से ज्यादा भी सफर अगर कोई कर रहा है तो आम आदमी कर रहा है। क्या कोई और तरीका क्योंकि आप कह रहे हैं आपके फंडामेंटल राइट्स में हनन है, तो क्या कोई रिट पिटीशन या आमरण अनशन कोई और गांधीवादी तरीका नहीं हो सकता था वर्क बॉयकॉट की जगह? कि आपसे अपेक्षा ज्यादा है समाज की, आप भी इंसान हैं लेकिन आपसे अपेक्षा और भी ज्यादा है, तो क्या और कोई तरीका नहीं हो सकता था?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरी इस बिल के विरोध में घटनाक्रम चला है वो काफ़ी लंबा है, पिछले कुछ महीनों से चल रहा था। आज जो पूरे प्रदेश के डॉक्टर्स एक अनिश्चितकालीन कार्य अवकाश पर गए हैं, वो एक पिछले छह महीने की प्रक्रिया में आपकी जानकारी में बता दूं, अंत में डॉक्टर्स को तभी इस बिल के विरोध में रोडों पर उतरना पड़ा या अपने हॉस्पिटल और यूनिट्स को बंद करना पड़ा जब उनके सिर पे से पानी निकल गया। अदरवाइज हर लेवल पे बातचीत के रास्ते भी खुले थे, बातचीत के लिए बुलाया गया, हम गए भी, सरकार तक अपनी बातों को रखा भी, बिल के अंदर जो अमेंडमेंट्स थे जो हमारे लिए और मरीजों के लिए हितकारी होते उनको भी सुनाया गया, लेकिन सरकार बिल्कुल हठधर्मिता पर आ गई है। सरकार चाहती है कि डंडे की नोक पर या बंदूक की नोक पर डॉक्टरों से इस तरह के बिल को फंक्शनल करवाए रूट लेवल पर, तो ऐसा तो किसी भी तरीके से पॉसिबल नहीं है आज के इस भारत में। तो मैं तो सरकार के इस आंदोलन को, सरकार के इस बिल को ही टोटल अनकॉन्स्टिट्यूशनल की संज्ञा देता हूं और निश्चित तौर पर कानूनी राय भी ली जा रही है। अगर सरकार अभी भी नहीं सुनेगी तो निश्चित तौर पर हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में जाकर डॉक्टर अपनी लड़ाई लड़ेंगे।
सर आखिरी सवाल है मेरा, आप जिस फ्री का बार बार जिक्र कर रहे हैं, जो इस बिल से जुड़े लोग कहते हैं कि फ्री हर किसी के लिए मैंडेटरी नहीं होगा, ये फ्री वो व्यक्ति है जिस जिसकी हैसियत नहीं है देने की और इमरजेंसी में अगर प्राइवेट हॉस्पिटल आता है तो वो देंगे।
सर सबसे पहली बात तो।
देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा कि सरकार के लिए सबसे बड़ी उपलब्धि तो यही थी कि सरकार की चिरंजीवी और आरजीएचएस दो जो गवर्नमेंट लेवल पर बड़ी योजना हैं जो मरीज को सीधे सीधे लाभान्वित करती हैं, वो पिछले कुछ वर्षों से वैसे ही फुली रूप से एक्शन में थी। ये तो सरकार की आखिरी चुनावी वर्ष में जिसको कहते हैं ना घोषणा है, जो कभी भी फंक्शनल नहीं होती, उस कैटेगरी का बिल है जिसका सबको पता है कि सरकार के अभी आठ महीने बच रहे हैं, उसके बाद किसकी सरकार आएगी, कैसे ये बिल काम करेगा। लेकिन केवल पब्लिक को और मॉब को ये दिखाने के लिए, जताने के लिए कि सरकार आपके साथ है, आपकी ही सोचती है, इस तरह के गलत बिलों को लाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन क्योंकि बिल ही असंवैधानिक है, लोगों के गले नहीं उतर रहा है, इसलिए आज ये पूरा चिकित्सक वर्ग, एक चिकित्सक आम चिकित्सक की लड़ाई है, कोई हमारी एसोसिएशनों की लड़ाई नहीं है कि हमारे कोई पदाधिकारी सरकार से लड़ रहे हैं। इसलिए आमजन की लड़ाई को देखते हुए डॉक्टर जब तक ये बिल वापस नहीं होगा तब तक हम कार्य का बहिष्कार करेंगे।
ये थे हमारे साथ डॉक्टर राघवेंद्र, एक निजी एसोसिएशन के पदाधिकारी है। आ, आपको बता दें कि डॉक्टर्स लगातार तीन चार दिन से अपना वर्क बॉयकॉट कर रहे हैं। पहले भी आ, टुकड़ों में जो है सैटरडे संडेज को काम का बॉयकॉट किया था, लेकिन इनका कहना है कि जब सरकार ने उनको कॉन्फिडेंस में नहीं लिया उसके बाद में उन्हें ये रास्ता उठाना पड़ा है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि चाहे सरकार हो, डॉक्टर्स हो, आखिर में आज सबसे ज़्यादा अगर कोई सफ़र कर रहा है, परेशानी उठानी पड़ रही है, वो आम आदमी को है। आम आदमी ये चाहता है कि कोई जल्दी से रास्ता निकले, रास्ता कब निकलेगा ये देखना होगा।
राजस्थान में जब राजधानी जयपुर के ऐसे हालात हैं तो जरा सोचिए बाकी जगहों की स्थिति क्या होगी। पूरे राजस्थान के हालात इस वक्त ऐसे ही हैं, जिसके चलते मरीजों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कई जगहों पर तो मरीजों को अपनी जान तक गंवानी पड़ी। यदि समय रहते कोई उचित कदम नहीं उठाए गए तो मरीजों की समस्या यूं ही जारी रहेगी। Rajasthan Tak के लिए जयपुर से जयकिशन शर्मा की रिपोर्ट।